दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में 25 मई तक लगा लॉकडाउन, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया ऐलान। जी हां, कोरोना की रोकथाम को लेकर बिहार सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। कोरोना की चेन को तोड़ने के लिए राज्य सरकार ने लॉकडाउन को आगे बढ़ाने का ऐलान कर दिया है। बिहार के मुख्यमंत्री ने खुद ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गुरुवार को ट्वीट करके लिखा कि आज सहयोगी मंत्रीगण और पदाधिकारियों के साथ बिहार में लागू लॉकडाउन की स्थिति की समीक्षा की गई। लॉकडाउन का सकारात्मक प्रभाव दिख रहा है, इसलिए बिहार में अगले 10 दिनों तक यानी कि 16 से 25 मई 2021 तक लॉकडाउन को विस्तारित करने का निर्णय लिया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार सरकार की नई गाइडलाइन जारी, जानिए क्या खुलेगा और क्या रहेगा बंद। जी हां, बिहार में कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए नीतीश सरकार ने 16 मई से लेकर 25 मई तक लॉकडाउन बढ़ाने का निर्णय लिया है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गुरुवार को खुद ट्वीट करके सरकार के इस निर्णय की जानकारी दी है। सरकार के फैसले के बाद नई गाइडलाइन भी जारी कर दी गई है।
आपको
बता दें कि नई गाइडलाइन के अनुसार अब शहरी इलाकों में सुबह 6 से 10 बजे तक दुकानें खुलेगी, वहीं ग्रामीण इलाकों में अब सुबह 8 बजे से 12 बजे तक खुलेगी। पहले यह समय दोनों इलाकों के लिए सुबह 7 बजे से 11 बजे था। दूसरी ओर अब कोविड अस्पतालों में मरीजों के अटेंडेंट के लिए सामुदायिक किचन खोला जाएगा। किसानों के लिए बीज एवं खाद की दुकानें सोमवार एवं गुरुवार को सुबह 6 बजे से 10 बजे तक खुलेगी। लीची और आम के पेटी बनाने के लिए सीमित संख्या में आरा मिलों को खोलने की अनुमति दी गई। इसके अलावा सभी सरकारी प्राइवेट कार्यालय 25 मई तक बंद रहेंगे।
गई है।
इनमें सिर्फ जरूरी सेवाओं से संबंधित कार्यालय को ही खोलने की अनुमति है। 25 मई तक सड़क पर सभी प्रकार के वाहन का परिचालन बंद रहेगा। अनावश्यक पैदल निकलना भी प्रतिबंधित रहेगा। बड़ी खबर, शादी ब्याह को लेकर बिहार सरकार का बड़ा फैसला, अब मात्र इतने ही लोग हो सकते हैं शामिल। जी हां, बिहार में कोरोना की रोकथाम को लेकर सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। बिहार सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन में शादी ब्याह के नियम में बड़े बदलाव किए गए हैं। आपको बता दें कि बिहार में संपूर्ण लॉकडाउन के बावजूद भी शादी समारोह पर पाबंदी नहीं रहेगी। हालांकि इसके लिए कुछ नए नियम बनाए गए हैं। शादी में सिर्फ और सिर्फ 20 लोगों के ही शामिल होने की अनुमति रहेगी।
आपकी
जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले पिछले गाइडलाइन में कहा गया था कि शादी में सिर्फ 50 लोगों के ही शामिल होने की अनुमति रहेगी। इसके अलावा आपको बता दें कि नए गाइडलाइन में भी शादी ब्याह में बैंड बाजे के साथ नाच गाना और डीजे बजाने पर रोक लगाई गई है।
बिहार में नहीं रुकेगा 18 से 45 वालों का वैक्सीनेशन, 6 लाख वैक्सीन और पहुंचे, सरकार टीका लगाने में तेजी लाएगी। जी हां, बिहार में कोरोना वैक्सीन के सिर्फ साढ़े तीन लाख डोज के सहारे शुरू हुए 18 से 45 की उम्र वालों के वैक्सीनेशन का काम रुकने की आशंका फिलहाल खत्म हो गई है। राज्य सरकार को 6 लाख से ज्यादा वैक्सीन के और डोज मिल गए हैं। सरकार कह रही है कि अब वैक्सीनेशन की रफ्तार और तेज की जाएगी, लेकिन फिर भी बिहार को जितने वैक्सीन डोज की जरूरत है उसके मुताबिक आपूर्ति शून्य के बराबर ही माना जा सकता है। दरअसल बिहार में पिछले 9 मई से 18 से 45 तक की उम्र वालों का वैक्सीनेशन शुरू किया गया था। सरकार ने जानकारी दी थी कि कोविशील्ड वैक्सीन के साढ़े तीन लाख डोज उसे मिले हैं, उसी के सहारे वैक्सीनेशन शुरू की जा रही है। हालांकि बिहार में वैक्सीन लेने वालों की तादाद को देखते हुए आपूर्ति बेहद कम है। सूबे में 18 से 45 उम्र वालों की तादाद लगभग साढ़े पाँच करोड़ बताई जाती है। उस हिसाब से बिहार को लगभग 5 करोड़ वैक्सीन की जरूरत है। बिहार में बढ़ रहा है ब्लैक फंगस का खतरा, एक दिन में ही दोगुने हुए मरीज, इन अस्पतालों में मिले नए केस। जी हां, पटना के दो अस्पतालों में गुरुवार को दो नए ब्लैक फंगस के मरीज मिले हैं। इनमें पटना एम्स में एक और आईजीआईएमएस में एक भर्ती हुए हैं। इसी प्रकार अभी तक कुल 8 ब्लैक फंगस के मरीज सामने आए हैं। ऐसे मरीजों की संख्या अब बढ़ने लगी है। अब कुल ब्लैक फंगस के मरीज एम्स में 4, आईजीआईएमएस में 2 और रूबन में 2 भर्ती हैं। बड़ी खबर, वीरपुर जेल से डीएमसीएच शिफ्ट हुए पप्पू यादव, अपहरण मामले में हुए थे गिरफ्तार। जी हां, अपहरण के एक मामले में वीरपुर जेल में बंद जाप संरक्षक सह पूर्व सांसद पप्पू यादव को गुरुवार को इलाज के लिए दरभंगा मेडिकल कॉलेज अस्पताल भेज दिया गया है। कड़ी सुरक्षा के बीच वीरपुर जेल से शाम करीब चार बजकर पच्चीस मिनट पूर्व सांसद को एम्बुलेंस से लाया गया। डीएम महेंद्र कुमार ने बताया कि जेल आने के बाद से पूर्व सांसद बीमारी का हवाला देकर मेडिकल सुविधा की मांग कर रहे थे। इसके लिए मेडिकल बोर्ड गठित की गई। मेडिकल बोर्ड की अनुशंसा और कोर्ट के आदेश के बाद उन्हें डीएमसीएच भेज दिया गया है। दूसरी तरफ पप्पू यादव की पत्नी का प्रेस कॉन्फ्रेंस, पूर्व सांसद रंजीत रंजन ने कहा, दो दिन में पप्पू यादव को रिहा करें, नहीं तो अनशन करूंगी, अस्पतालों का निरीक्षण जारी रहेगा। जाप सुप्रीमो राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव की गिरफ्तारी के बाद उनकी पत्नी रंजीत रंजन मैदान में उतर गई है। रंजीत रंजन ने इस दौरान नीतीश सरकार पर जमकर हमला किया है। पूर्व सांसद ने पप्पू यादव के जल्द से जल्द रिहा करने की मांग की है। रंजीत रंजन ने इससे पहले ऐलान किया था कि वे पटना में रहकर पप्पू यादव द्वारा किए गए कामों को आगे बढ़ाएंगे। रंजीत रंजन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि पप्पू यादव रोड पर जनता की सेवा कर रहे थे, लेकिन सरकार उनकी गिरफ्तारी करा दी। रंजीत रंजन ने कहा कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन सरकार उनके साथ अन्याय कर रही है। पूर्व सांसद ने दावा किया कि प्रशासन पप्पू यादव के साथ डॉक्टर और एडमिनिस्ट्रेशन का खेल खेल रही है। इसके साथ ही उन्होंने बिहार सरकार को दो दिनों का अल्टीमेटम दिया है।
है।
पप्पू यादव के पटना आवास पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि अगर दो दिनों में पप्पू यादव को रिहा नहीं किया गया तो वे अनशन करेगी। बड़ी खबर, राज्य में एक लाख से कम हुए एक्टिव केस, एक दिन में मिले सात हजार सात सौ बावन नए मामले, पटना में भी दिख रहा असर। जी हां, बिहार में लॉकडाउन का सकारात्मक असर नजर आ रहा है।
सर।
राज्य में गुरुवार को सात हजार सात सौ बावन नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई। पटना और नालंदा में पाँच सौ से अधिक नए संक्रमित मिले हैं। पटना में सर्वाधिक चौदह सौ पचासी नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। पिछले चौबीस घंटे में संतानवे हजार छह सौ चौसठ सैंपल की कोरोना जांच हुई। वहीं राज्य में सक्रिय मरीजों की संख्या एक लाख से नीचे आ गई है। बड़ी खबर, हाईकोर्ट के आदेश के बाद काम पर लौटे स्वास्थ्य कर्मी, मांगों पर विचार करेगी सरकार। जी हां, बिहार में कोरोना महामारी के बीच होम आइसोलेशन में गए राज्य संविदा स्वास्थ्य कर्मी संघ ने हाईकोर्ट के निर्देश के बाद अपनी हड़ताल खत्म कर दी है। इस मामले में पटना हाईकोर्ट में चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने सुनवाई की है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार राज्य सरकार ने संविदा कर्मियों की मांगों पर विचार करने का आश्वासन दिया है। इस मामले में अगली सुनवाई तेईस जून को होगी। बड़ी खबर, कुछ घंटों में बिहार के अस्सी लाख किसानों के खाते में आ जाएंगे दो दो हजार रुपये, सूबे के कृषि मंत्री ने कर दिया ऐलान। जी हां, कोरोना कहर के बीच कई तरह की परेशानी झेल रहे बिहार के किसानों को थोड़ी राहत मिलने वाली है।
ऐलान।
कुछ घंटे के बाद उनके खाते में दो दो हजार रुपये आने वाले हैं। बिहार के कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह ने ये जानकारी दी है। कृषि मंत्री ने जानकारी देते हुए बताया कि केंद्र सरकार ने बिहार के अस्सी लाख इक्यावन हजार पाँच सौ उनचास किसानों के खाते में प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना का पैसा जमा करने की कार्रवाई शुरू कर दी है। आज यानी चौदह मई को बिहार के किसानों के खाते में पैसे आ जाएंगे। केंद्र सरकार ने बिहार के किसानों के खाते में पैसा भेजने के लिए सोलह सौ दस करोड़ रुपए दे दिए हैं। गंगा नदी में शवों के बहाने पर मानवाधिकार आयोग सख्त, बिहार और उत्तर प्रदेश सरकार को भेजा नोटिस, चार हफ्तों में मांगा जवाब। जी हां, गंगा नदी में सौ से ज्यादा शवों के बरामद होने के बाद राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग सख्त हो गया है। आयोग ने बिहार और उत्तर प्रदेश सरकार को नोटिस जारी किया है। पूछा है नदी में शव कहां से आए। आयोग ने भारत सरकार के जल शक्ति मंत्रालय को भी नोटिस भेजा है। सभी को चार सप्ताह के भीतर जवाब देने को कहा गया है। दूसरी तरफ पटना हाईकोर्ट ने सरकार से पूछा, कोरोना की रोकथाम के लिए क्या कदम उठाए, सत्रह मई तक मांगा जवाबी हलफनामा। जी हां, हाईकोर्ट ने सरकार से गुरुवार को पूछा कि उसने डॉक्टर भदानी की रिपोर्ट पर क्या कार्रवाई की है। राज्य सरकार को इस बात की पूरी जानकारी देनी चाहिए। साथ ही कोर्ट के आदेश से नियुक्ति कोर्ट मित्र की ओर से दाखिल रिपोर्ट पर पीएमसीएच ने क्या कार्रवाई की, इस बारे में पीएमसीएच प्रशासन को जवाब देने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने आगामी सत्रह मई तक दोनों की रिपोर्ट पर जवाबी हलफनामा दायर करने का आदेश दिया है।
बड़ी खबर, बिहार में अगले तीन दिनों तक रहेगा सुहाना मौसम, तेज हवा और बारिश ने दी गर्मी से राहत। जी हाँ, मौसम विभाग के अनुसार अगले दो तीन दिन के तापमान में राज्य में कोई बड़ा बदलाव नहीं होने की संभावना है, लेकिन बारिश या धूल या मेघ गर्जन की संभावना है। कोविड के भयावह दौर में बिहार अभूतपूर्व मौसमी उठापटक से गुजर रहा है। प्री मानसून से झमाझम बारिश हो रही है। अगले बहत्तर घंटे तक प्रदेश में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पुरवैया बहने के आसार है। इस दौरान कहीं मध्यम तो कहीं भारी बारिश का पूर्वानुमान भी है। मेघ गर्जन के साथ ठनका की भी आशंका है। अगली बड़ी खबर, कोरोना के बीच बिहार में डराने लगा है चमकी बुखार। उत्तर बिहार में अब तक दो की जी हाँ, बिहार में कोरोना वायरस महामारी के बीच चमकी बुखार का कहर सामने आया है।
मौत।
राज्य के चार जिले मुजफ्फरपुर, वैशाली, पूर्वी चंपारण और सीतामढ़ी में इसके मरीज सामने आए हैं। कोरोना के बढ़ते प्रकोप के बीच चमकी बुखार ने स्वास्थ्य विभाग की टेंशन बढ़ा दी है। बताया जा रहा है कि विभाग की ओर से इस पर अलग से तैयारी शुरू हो गई है।
मिली है।
जानकारी के अनुसार उत्तर बिहार और पूर्वी चंपारण में चमकी बुखार के नए मामले सामने आए हैं। राज्य में अब तक 16 नए मरीज मिले हैं। हालांकि 10 नए मरीज अब तक ठीक हो चुके हैं, जबकि 6 मरीज अभी भी भर्ती हैं। राज्य में मुजफ्फरपुर जिले में सबसे अधिक मरीज सामने आए हैं। और अंत की बड़ी खबर, पुलिस की कड़ाई देखकर बेवजह घूमने वालों के होश आए ठिकाने, एक दिन में वसूला सतासी हजार रुपये का जुर्माना।
जी हाँ।
लॉकडाउन का कड़ाई से पालन कराने के लिए संकल्पित पुलिस की कड़ाई को देखते हुए सड़क पर बेवजह घूमने वाले लोगों के होश ठिकाने लगने लगे हैं और उन पर अंकुश लग गया है। गुरुवार को जिले के शहरी और ग्रामीण इलाकों में दिन भर सघन वाहन जांच अभियान चलाया गया, जिसमें जुर्माने के रूप में सतासी हजार रुपये राजस्व संग्रह किए गए। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि हमारे देश में वर्तमान में अभी रक्षा मंत्री कौन है।
आज।
इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।